नमस्कार, देखिए हमारे घर में सिवजी लाराते हुए बेल वरिक्ष के नीचे, बेल की छामें सुंदर विराजमान है, देखिए जलकी धारा सिवजी के उपर से होते हुए बेल वरिक्ष के जड़ों में गिर रहा है, यह द्रिश्या अतिमनभावन एवं आनन्द विभूर करने वाला है, कभी यह जलधारा नाग देता के उपर से होते हुए सिवजी के उपर गिरता है, कभी यह जलधारा सिवे सिवजी से बेल की विक्ष में जाता है, यह देखने से मन को बहुत ही सुकून विलता है, ओम नमा हसीवाई, यह कलकल करती निरंतर पवित्र जलधारा जो कलस्ति होते हुए बेल विक्ष के जड़ों में गिर रहा है, यह मंत्र मुठ्ध करने वाला दृष्या हमारे घर का है, देखिए, यह जलधारा कभी नाग देवता के उपर से होते हुए सीवजी में आता है, कभी सीवजी से होते हुए बेल के विक्ष में निरंतर जा रहा है, बेल की जड़ों में बहुत ही सुन्दर मन मोहग दृष्या है, यहाँ मन को सुकूम से भर देने वाला दृष्या है, देखिए, यहाँ सीवजी के जलसे ही यहाँ बेल के विक्ष हरा भरा है, देखिए, पास में ही मन मोहग दृष्या होता है, जब इस कमल नाद में पढ़की का जोड़ा पानी पीने आते हैं, अभी तो नहीं आ हैं, पर इस कमल नाद में पढ़की का जोड़ा रोज पानी पीने आते हैं, झाल झाल झाल